हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सबके अपने चैनल Jyoti making में। तो आज मैं आप सभी को ये चावल की कुरई बनाना बताऊंगी, जिसे फुलौरी के नाम से भी जाना जाता है। तो आज मैं आप सबको जो आप रेगुलर खाना खाने में यूज करते हैं उसी चावल से मैं चावल की फुलौरी बनाना बताऊंगी, यानी चावल की कुरई बनाना बताऊंगी, जिसे आप एक बार बना के सालों भर के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं, चाय के साथ हो या
आप खाना खा रहे हो उसमें आप ये फ्राई करके खा सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही लजीज क्रिस्पी क्रिस्पी ये लगता है खाने में। तो आप इसे एक बार बनाइए और सालों भर के लिए आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। हर जगह पर जो है इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। हमारे यहाँ तो इसे चावल की कुरई और फुलौरी के नाम से जाना जाता है। तो आप लोगों को ये किस नाम से जाना जाता है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं चावल की ये कुरई बनाना। तो यहाँ मैं एक कटोरी चावल ली हूँ। अब जो रेगुलर खाना खाने में चावल यूज करते हैं उसी चावल से बनाना है। तो यहाँ मैं मीडियम साइज़ की चावल ली हूँ, जो मैं रेगुलर खाना खाने में यूज करती हूँ उसी चावल से बना रही हूँ। आपके पास जो भी मोटा पतला अब जो चावल यूज करते हैं उस चावल से बना सकते हैं। तो यहाँ मैं ये चावल रेगुलर यूज करती हूँ, तो इसी चावल से मैं बना करके आप सभी को दिखा रही हूँ। आपके पास जो अवेलेबल हो उसी चावल से आप बना सकते हैं। जितना क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हैं उतना क्वांटिटी में आप बना सकते हैं। तो यहाँ मैं एक कटोरी चावल से बना करके आप सभी को दिखा रही हूँ। तो यहाँ मैं एक कटोरी चावल ली हूँ और इसे मैं दो तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लेती हूँ। तो आप जितना क्वांटिटी में चावल लेना चाहते हैं उतना क्वांटिटी में ले लीजिए और उसे अच्छी तरह से पानी से धो लेना है, क्योंकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा गंदापन रहेगा वह साफ़ हो जाएगा। तो इसे धो लेती हूँ, उसके बाद मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए धो ली हूँ, या मैं तीन चार बार इसे अच्छी तरह से वॉश कर ली हूँ। उसके बाद मैं यहाँ लेती हूँ एक प्रेशर कुकर और इस प्रेशर कुकर में मैं ये चावल को डाल देती हूँ। तो जितना चावल आप लिए हैं उतना चावल आप डाल दीजिए। पानी के सहित मैं इसमें डाल रही हूँ, थोड़ा सा पानी था उसे भी मैं यहाँ डाल देती हूँ।
उसके बाद क्या करना है, आप जिस कटोरी से चावल लिए हैं उसी कटोरी से इसमें पानी डालना है। तो मैं इस कटोरी से चावल ली थी एक कटोरी, मैं इसी कटोरी से इसमें चावल जितना है उसका पाँच गुना इसमें पानी डालना है। तो मैं इस कटोरी से चावल ली थी और इसी कटोरी से मैं पाँच कटोरी इसमें पानी डालती हूँ। आप जितना चावल का बनाना चाहते हैं उतना चावल ले लीजिए, किसी बर्तन से नाप लीजिए और उसमें उसका पाँच गुना इसमें पानी डालना है। तो पानी आप अपने हिसाब से मत डालिए, इसमें जितना नाप है उस, उस नाप से आप बनाइए तो बहुत ही परफेक्टली ये कुरई बन के तैयार होगा। तो मैं यहाँ पाँच कटोरी इसमें पानी डाल दी हूँ। उसके बाद मैं इसमें ढक्कन लगा देती हूँ और इसमें कुछ भी नहीं डालना है। तो अभी मैं इसमें ढक्कन लगा करके इसे सीटी लगा लेती हूँ। दोस्तों आपको ये चावल जितना मोटा या पतला है उस हिसाब से आप इसमें सीटी लगा सकते हैं। मोटा है तो आप ज़्यादा सीटी लगाइए जिससे कि ये अच्छी तरह से गल जाए। तो मैं इसे दो सीटी लगाई हूँ, दो सीटी में ही ये अच्छी तरह से गल जाते हैं। उसके बाद देखिए गैस इसका निकल चुका है, तो मैं इसे खोल करके आप सभी को दिखाती हूँ। और ये देखिए अच्छी तरह से गल चुका है, बहुत ही अच्छी तरह से ये पक भी चुका है। तो इसे लो टू मीडियम आंच पर ही पकाना है।
मैं इसे चम्मच से निकाल करके दिखा रही हूँ। ये देखिए अच्छी, बहुत ही अच्छी तरह से ये गल चुका है। दोस्तों ये चावल को जो है अच्छी तरह से गलाना है, जिससे ये अच्छी तरह से गल जाए। मैं हाथों से इसे दिखाती हूँ दबा करके। ये देखिए ये पूरा एकदम चिपक से जाता है, बहुत ही अच्छी तरह से ये गल चुका है। जिस तरह से आप खिचड़ी बनाते हैं बस उसी तरीके से इसे बनाना है। ये अच्छी तरह से गल चुका है तो चम्मच से मैं इसे फेंट लेती हूँ एक दो बार, जिससे ये जो भी होगा ये अच्छी तरह से मिल जाएगा। तो मैं चावल को अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ। इसे अच्छी तरह से फेंटने के बाद एक बर्तन में इसे निकाल लेना है और अच्छी तरह से इसे ठंडा होने देना है। इसे गर्म नहीं बनाना है, बस ठंडा होने देना है। ये देखिए अच्छी तरह से फिर चुका है। तो अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। और ये देखिए मैं निकाल ली हूँ और ये अच्छी तरह से ठंडा भी हो चुका है। तो मैं हाथों से इसे छू करके दिखाती हूँ। जब दोस्तों इसे गरम गरम नहीं बनाना है, हाथों से जितना आपको हाथ सहन हो सके उतना ठंडा कर लेना है। तो ये मैं ठंडा कर दी हूँ, ये ठंडा हो चुका है। तो अब इसमें डालना क्या सब है वो मैं दिखाती हूँ। इसमें मैं यहाँ ली हूँ मिर्च, लाल मिर्च जो आप खाना खाने में यूज करते हैं उसे दरदरा सा पीस लेना है। तो इसे मैं दरदरा सा पीस ली हूँ। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, लजीज सा लग रहा है। ये डालने के बाद आपको खाने में भी टेस्टी लगेगा और दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। यदि आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं इसमें डाल दी हूँ थोड़ा टेस्टी लगने के लिए। तो इसमें अब मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक जो है आपको इस क्वांटिटी को ध्यान में रखते हुए नमक नहीं डालना है। आप जितना चावल दिए थे उस क्वांटिटी को आपको ध्यान में रखते हुए इसमें नमक डालना है। तो आप जितना चावल दिए थे उस हिसाब से आप इसमें नमक डाल दीजिए। उसके बाद डालना है अजवाइन। तो अजवाइन मैं यहाँ डाल दी हूँ। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। तो इसे चम्मच से नहीं मिलाना है, चम्मच से जो है अच्छी तरह से ये नहीं मिलेगा, तो इसे हाथों से मिलाना है। तो यहाँ मैं इसे हाथों से अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। दोस्तों ये हाथों से मिलाना है। ये अच्छी तरह से ठंडा भी हो चुका है, इसे गर्म गर्म नहीं बनाना है। गर्म गर्म बनने के बाद ये क्या होता है, फट जाता है और अच्छी तरह से ये फूल नहीं पाता है, तो इसलिए इसे ठंडा कर लेना है। तो आप इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लिए और आप देख ही रहे होंगे कितनी अच्छी तरह से ये चावल जो है गल चुका है, पूरा खिचड़ी की तरह ये बन चुका है। इसे अच्छी तरह से मिला लेना है जिससे कि ये नमक, मिर्च और अजवाइन जो है अच्छी तरह से मिल जाए। इसे मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। उसके बाद मैं बनाना स्टार्टिंग करूँगी। ये देखिए अच्छी तरह से मिल चुका है। तो अब मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो अब जो है बनाने के लिए यहाँ लेना है एक कटोरी में पानी और इसमें हाथों को अच्छी तरह से भिंगा लेना है। उसके बाद साइड से ऐसे करके ये जो है हाथों में लेना है। आपको जितना आप बना सके उस हिसाब से आपको हाथों में लेना है। तो यहाँ मैं देखिए इतना हाथों में ले ली हूँ। उसके बाद यहाँ मैं ली हूँ एक साफ़ कपड़ा।
जिस पर आपको बनाना है। इसमें तेल कुछ नहीं लगाना है, बस ऐसे ही इस पर बना लेना है। आप चाहे तो प्लास्टिक पर भी बना सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी साफ़ कपड़ा ले लीजिए और साफ़ कपड़ा पर आप बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं साफ़ कपड़ा ली हूँ और इस पर मैं ये बनाना स्टार्टिंग कर दी हूँ। आप छोटा बड़ा आप अपने मन के हिसाब से आप इसमें साइज़ दे सकते हैं। आप छोटे साइज़ का पसंद करते हैं तो इसमें आप छोटा डालिए और बड़े साइज़ का पसंद करते हैं तो आप इसे बड़ा बना सकते हैं। तो आप साइज़ जो है अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये देखिए, ये बनना स्टार्टिंग हो चुका है और मैं बना रही हूँ और ये झटपट से बन भी जाता है। दोस्तों, आप इसे एक बार बना लीजिए और सालों भर आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। धूप है तो आप इसे धूपों में सुखाइए, नहीं है तो आप फैन के नीचे भी इसे सुखा सकते हैं। ये देखिए, सारा बैटर को मैं बना करके तैयार कर ली हूँ और इसे मैं धूप में डाल दी हूँ। ये धूप में हो चुका है। यदि आपके पास धूप अवेलेबल ना हो, धूप नहीं हो, तो आप इसे पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। तो थोड़ा टाइम लगता है पंखे के नीचे और यहाँ धूप में झटपट से सूख जाता है। तो यहाँ देखिए, दो घंटे के बाद का नज़ारा मैं दिखा रही हूँ। दो घंटे में ये देखिए कितना सूख चुका है। तो मैं इसे एक को निकाल करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये कपड़े से निकलना स्टार्टिंग हो चुका है और कपड़ा में ज़रा सा भी ये बेटर जो है लगा हुआ नहीं है, एकदम क्लीन सा हो जाता है कपड़ा। और ये देखिए, ये निकलने के बाद एकदम क्लीन क्लीन सा हो चुका है। इसे मैं दो घंटे मात्र ही सुखाई हूँ धूप में। अभी धूप बहुत तेज़ है, इसे मैं दो घंटे ही सुखाई हूँ। दो घंटे में ये देखिए कपड़े से निकलना स्टार्टिंग हो चुका है। तो ये सारे को मैं ऐसे ही निकाल लेती हूँ और एक दो घंटे के लिए मैं और इसे सूखने देती हूँ। उसके बाद का नज़ारा मैं दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये सूख कर तैयार हो चुका है। इसकी आवाज़ों से आप देख सकते हैं।
ये अब फ्राई करने के लिए तैयार हो चुका है। तो ये सारा सूख चुका है। तो आप इसे एक डब्बे में भर कर रख सकते हैं और सालों भर इसे खा सकते हैं। तो यहाँ मैं इसे कुछ फ्राई करके आप सभी को दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ मैं एक पेन में तेल डाल दी हूँ गर्म होने के लिए। तेल अच्छी तरह से गर्म होने देना है। ये तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसे फ्राई करती हूँ। दोस्तों, ये झटपट से बन जाता है। एक बार बनाइए और सालों भर इसे खा सकते हैं।
आप
यहाँ देखिए, बस तेल में डालिए और फटाफट से ये फ्राई हो जाता है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, मुश्किल से आधा मिनट भी नहीं लगता है और ये फ्राई हो जाता है। तो एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी और कुरई बन के तैयार हो चुका है।
और इसे एक बार बनाने के बाद आप जो को जब मन करे तब इसे आप फ्राई करके खा सकते हैं। एकदम लजीज सा ये बन के तैयार हो चुका है और इसकी आवाज़ों से आपको खुद पता चल रहा होगा ये कितना क्रिस्पी बना है।
ये मैं थोड़ा सा फ्राई कर ली हूँ और उसके बाद मैं बाकी को कंटेनर में भर के रख देती हूँ। और ये देखिए एकदम लजीज सा बन के तैयार हो चुका है। और मैं यहाँ एक को यहाँ फोड़ करके दिखा रही हूँ। ये देखिए एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी ये बन के तैयार हुआ है। दोस्तों, यदि आप सभी को ये कुरई बनाने का तरीका पसंद आया हो और मेरे ये बताने का तरीका यदि आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यदि कोई नए हैं चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं वो वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके और सबसे पहले आप देख सकें। दोस्तों, आप सबको ये कुरई और ये फुलौरी बनाने का तरीका कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.